नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh के इस YouTube चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। युवा साथियों, आज इस एपिसोड में मैं आपसे जो विमर्श करने वाला हूँ वह है बीए फाइनल इतिहास, उसके बी ग्रुप के मेजर सेकंड पेपर के बारे में। ये तो हम सभी जानते हैं कि इस वर्ष फाइनल में सभी, अ, जो फैकल्टी हैं सभी विषयों में, चाहे बीए, बीकॉम, बीएससी, सभी में दो ग्रुप बनाए गए हैं, ए और बी। इन दो में से किसी एक ग्रुप को मेजर सब्जेक्ट वाले बच्चे जो हैं वो पढ़ेंगे और माइनर और इलेक्टिव के लिए अलग पेपर हैं। अभी तक हम दो वर्ष ये करते रहे कि जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में हमने सेकंड पेपर पढ़ा वही हमारा माइनर या इलेक्टिव या ओपन इलेक्टिव वो पेपर हुआ करता था। इस वर्ष थर्ड ईयर में ऐसा नहीं है। इस वर्ष सारी व्यवस्थाएँ अलग हैं, इसमें ऑप्शंस ज्यादा हैं। इसमें दो ऑप्शन को आपको ग्रुप के रूप में दिए गए हैं। यदि आपने मेजर हिस्ट्री लिया है तो आपको दो ग्रुप दिए गए हैं। मैंने इन दोनों ग्रुप के बारे में इसके सिलेबस की चर्चा पहले की है, पहले एपिसोड्स में, तो आप उनको देख सकते हैं। आप Itihas vimarsh के, अ, शैक्षिक चर्चा पर जाएँ और, अ, प्लेलिस्ट में शैक्षिक चर्चा, और उसके बाद उसमें आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। ये ए ग्रुप के पहला और ये दूसरा पेपर है, और इसी प्रकार से बी ग्रुप में ये पहला पेपर है जिसका सिलेबस है ये, और ये, ये दूसरा पेपर है। तो ऐसे ये दोनों पेपर का सिलेबस आपको इसमें मिल जाएगा। जहाँ तक माइनर इलेक्टिव या ओपन इलेक्टिव पेपर के बारे में विषय की चर्चा है तो उसके लिए मैंने ये सिलेबस दिया है पहले, तो इसको आप देख सकते हैं। ये मैंने एक कॉमन पेपर निकाला है जो माइनर और इलेक्टिव जिन बच्चों ने लिया है वे दोनों मिलकर इसको पढ़ सकते हैं। इलेक्टिव के लिए ओपन फॉर ऑल कई सारे पेपर हैं। आप जब, अ, एमपी हायर एजुकेशन की बॉल पर जाएँगे तो आपको वो सारे पेपर दिखाई देंगे, आप उनमें से कोई सा भी पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं फिर भी यही सजेस्ट करना चाहूँगा आपको कि आपके महाविद्यालय जहाँ आप, आपका एग्जाम सेंटर रहने वाला है वहाँ जो पेपर चल रहे हैं आप उन्हीं को ही अपने अध्ययन के लिए प्रमुखता से चयन करें।
बी ग्रुप में सेकंड पेपर मेजर ग्रुप का आज मैं चर्चा करूँगा। माइनर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं ऑलरेडी पहले दे चुका हूँ। माइनर और जो इलेक्टिव सब्जेक्ट जिन बच्चों ने लिया है बीए फाइनल में, उनके लिए ये सिलेबस इसमें है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इसमें मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए जो महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकते हैं वो दिए हैं, आप चाहें तो उनको देख सकते हैं। Major B group first paper का ये वीडियो मैं ऑलरेडी पहले दे चुका हूँ, जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए हैं मैंने, और आज मैं सेकंड पेपर की चर्चा करूँगा इस वीडियो के माध्यम से। पैटर्न वही है जो हम पहले देखते आए हैं, फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर आप लोगों ने किया है, मैंने पिछले वीडियो में ही चर्चा की है। फिर भी परीक्षा के पैटर्न के संदर्भ में यदि आप जानना चाहें तो इस वीडियो को देख सकते हैं। ये भी Itihas vimarsh के प्लेलिस्ट में शैक्षिक चर्चा में मिल जाएगा, आप इसको देख सकते हैं। आज मैं चर्चा करूँगा बी ग्रुप के सेकंड पेपर की, जिसका शीर्षक है, पेपर का नाम है विश्व इतिहास की प्रमुख धाराएँ 1871 से 1950 एडी तक। तो इसमें हम चर्चा करेंगे 1875 से लेके 1950 तक की जो घटना है वर्ल्ड हिस्ट्री की, उनकी चर्चा इस पेपर में हम करेंगे। फ़र्स्ट पेपर में भी इसी प्रकार का टाइटल था, लेकिन उसमें इससे पहले की चर्चा थी। अब हम उसमें शेष जो बचा हुआ पार्ट है तो उसमें हम इसकी चर्चा करेंगे। तो इसमें भी मैंने उसी प्रकार से प्रश्न निकाले हैं, very short answer, short answer और लॉन्ग आंसर। और इनमें मैं फिर वही एक बात आपसे दोहराना चाहूँगा कि आप जो क्वेश्चन याद करें वो लॉन्ग आंसर के रूप में उसको पढ़ें, क्योंकि जब हम बड़ा पढ़ते हैं वो हम छोटा लिख सकते हैं, लेकिन यदि छोटा पढ़ेंगे तो उसको बड़ा करने में परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो आप इसे दीर्घ उत्तर के रूप में पढ़ें और उसके बाद इस पूरे 18 क्वेश्चन, मैंने इसमें 18 क्वेश्चन आपको दिए हैं, पेपर में भी आपसे 18 क्वेश्चन पूछे जाएँगे और उनमें से 9 क्वेश्चन आपको करने होंगे। मैंने उसी पैटर्न पे इसमें क्वेश्चन दिए हैं, very short answer, long answer और शॉर्ट आंसर, जिसमें वेरी शॉर्ट आंसर जो है वो 2 नंबर का होगा, 50 शब्दों में वो उसके आपको लिखना होगा। शॉर्ट आंसर जो है वो एक क्वेश्चन 9 नंबर का होगा, उसमें आपको 200 शब्दों में उसको लिखना होगा, और लॉन्ग आंसर आपका 500 शब्दों में आपको लिखना होगा और एक क्वेश्चन के जो नंबर हैं वो 14 नंबर है। तो इस प्रकार टोटल 70 नंबर की ये मार्किंग इस पेपर की रहेगी। बाकी जो 30 नंबर हैं वो सीसीई के हैं। तो आपके जो प्राइवेट या रेगुलर मोड में जो भी विद्यार्थी बैठ रहे हैं परीक्षा देने, उन्हें सभी को सीसीई देना है और ये पेपर के रूप में इसको करना है। तो चलिए देखते हैं इस पेपर में क्या-क्या है और हमें इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन प्रमुख लगते हैं, उनका अध्ययन करना है। तो सबसे पहले हम नजर डालते हैं वेरी शॉर्ट आंसर पर, अति लघु उत्तरी प्रश्न। और इसमें जो शब्द सीमा है वो 50 शब्दों की है।
एक क्वेश्चन का दो नंबर रहेंगे और इनमें छह क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे, जिनमें से कोई तीन आपको करने होंगे। तो इस प्रकार से ये पहला पार्ट है। इसमें हम देखते हैं, ये पहला क्वेश्चन है, फ्रांस का तृतीय गणतंत्र, थर्ड रिपब्लिक कैसे बना फ्रांस में, कौन से कारण थे, उनके बारे में हमें इसमें चर्चा करनी है। इसमें सेकंड क्वेश्चन देखें, बर्लिन कांग्रेस। बर्लिन कांग्रेस की क्या भूमिका थी, क्यों इसका आयोजन किया गया और विश्व की राजनीति में इसका, इस आ, मीटिंग का क्या महत्व हुआ, उसके बारे में चर्चा हमें इसमें करना है। थर्ड इसमें क्वेश्चन है, पेरिस का शांति सम्मेलन। पेरिस में जो शांति सम्मेलन हुआ तो वो किन कारणों से हुआ, कौन कौन से उसमें सूत्र वाक्य बताए गए, किन किन देशों ने उसमें भूमिका निभाई, अमेरिका की क्या भूमिका थी उसमें, वो सारी कहानी हमें इसमें लिखना है। उसके बाद हम देखें इसमें वर्साय की संधि। तो वर्साय की संधि की क्या कहानी है, क्यों इसकी आवश्यकता पड़ी, उस संधि के बारे में हमें इसकी चर्चा इसमें करनी है। अगला इसमें क्वेश्चन है बॉक्सर विद्रोह। बॉक्सर विद्रोह के बारे में भी हमें इस पर टिप्पणी करनी है। बॉक्सर विद्रोह की वर्ल्ड जो हिस्ट्री है उसमें क्या स्थिति है, क्या भूमिका है, उसमें उसकी चर्चा करना है। अगला इसमें क्वेश्चन है गुट निरपेक्षता। जो गुट निरपेक्ष आंदोलन था वो कैसे फला फूला और उसकी क्यों आवश्यकता पड़ी, कौन कौन से गुट निरपेक्ष राष्ट्र हैं, तो उसके बारे में हमें इसमें चर्चा करनी है। तो इस प्रकार ये छह क्वेश्चन हैं, इनमें से कोई तीन क्वेश्चन आपको करने आएँगे। तो ये very short answer type question है। अब हम देख लेते हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन कौन से हैं, जिनमें हमें प्रत्येक प्रश्न का 200 शब्दों में आंसर लिखना है। तो इनमें पहला क्वेश्चन है भारतीय पुनर्जागरण। जो पुनर्जागरण है, जो यूरोप में हुआ पहले पुनर्जागरण, तो भारत में पुनर्जागरण कब हुआ और उसके पीछे के क्या कारण थे, या यूरोप के पुनर्जागरण की भारतीय पुनर्जागरण पर छाया रही, तो वो भारतीय पुनर्जागरण के संदर्भ में हमें इसमें चर्चा करनी है। दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं इसमें, अफ्रीका का विभाजन। जो अफ्रीका में विभाजन हुआ यह एक बहुत बड़ी घटना है विश्व राजनीति की। तो वो क्यों हुआ, किन देशों में उसका बंटवारा हुआ, किन किन ने उपनिवेश बनाए, उन सारी चर्चाओं को इस क्वेश्चन में हमें करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें है युवा तुर्क आंदोलन। जो युवा तुर्क आंदोलन था वो क्यों हुआ और उसकी क्या मुख्य कारण थे, उनकी चर्चा हमें इस क्वेश्चन में करना है। अगला इसमें क्वेश्चन है, विल्सन के चौदह सिद्धांत, जो अमेरिका के राष्ट्रपति विल्सन थे, उन्होंने विश्व शांति के लिए कौन से चौदह जो सूत्र हैं उनको बताया, उनके बारे में हमें इसमें चर्चा करना है। फिर हम देखते हैं इसमें कौन सा क्वेश्चन है। राष्ट्र संघ, जो फ़र्स्ट वर्ल्ड वार के बाद राष्ट्र संघ की स्थापना हुई, उस राष्ट्र संघ में कौन से ऐसे सिद्धांत बनाए गए जिनके कारण भविष्य में विश्व युद्ध जैसी घटनाएँ न हो, तो वो राष्ट्र संघ की पूरी चर्चा हमें इसमें करनी है। कौन कौन से प्रमुख राष्ट्र उसमें थे और उनकी क्या भूमिका थी, राष्ट्र संघ की स्थापना कैसे हुई, उसका लीडर कौन था, वो सारी कहानी इसमें हमें लिखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। ताइपिंग विद्रोह, जो विभिन्न स्थानों पर विद्रोह हुए, चीन में भी विद्रोह हुए, तो ताइपिंग विद्रोह में क्या हुआ, वो पूरी घटना हमें इस क्वेश्चन के आंसर के रूप में हमें लिखना है। अगला क्वेश्चन देखें, जापान में सैन्यवाद, यानी जापान में जो मेजी पुनर्स्थापना हुई, सैन्यवाद या आधुनिकीकरण हुआ, तो उनके पीछे सैन्यवाद के पीछे क्या कारण था, क्यों जापान में सैन्यवाद की स्थापना हुई, क्या कारण थे उसके, वो हमें इसमें चर्चा करनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें आठवां क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र संघ। अब जो संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ की हम बात कर रहे हैं, ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की घटना है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कैसे हुई, क्या कारण थे, वो सारी कहानी हमें, राष्ट्र संघ क्यों फेल हुआ, और जब राष्ट्र संघ फेल हुआ तो उसके बाद संयुक्त राष्ट्र संघ में कौन कौन से क्लॉज बढ़ाए गए उसके, जिससे कि भविष्य में इसमें कोई समस्या ना हो और तीसरा विश्व युद्ध नहीं हो। तो ये संयुक्त राष्ट्र संघ की क्या भूमिका है, यूएनओ की क्या भूमिका है, वो उसमें हमें लिखना है। अब हम देख लेते हैं तीसरे टाइप के क्वेश्चन जो हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, जिसमें हमें एक क्वेश्चन का आंसर 500 शब्दों में देना होगा। तो इसको हम देखते हैं इसमें कौन कौन से जो क्वेश्चन बनते हैं प्रमुखता से। इसमें ये पहला क्वेश्चन है, कैसर विलियम द्वितीय की विदेश नीति की समीक्षा कीजिए।
कैसर विलियम प्रथम, कैसर विलियम द्वितीय, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रशासक हुए और कैसर विलियम द्वितीय की गृह और विदेश नीति दोनों महत्वपूर्ण है। मैं तो आपसे ये कहूँगा कि आप केवल विदेश नीति नहीं, गृह नीति भी पढ़ें, तो उसको पढ़ें और उसको इसमें आंसर लिखें। इसमें दूसरा क्वेश्चन है, पूर्वी समस्या से आप क्या समझते हैं, विवेचना कीजिए। इस पूरे कालखंड में वो 1871 से लेकर 1950 के बीच का पीरियड है, इसमें पूर्वी समस्या क्या है, जो प्रॉब्लम है ईस्टर्न प्रॉब्लम, वो क्या है, उसके बारे में हमें इसमें चर्चा करनी है और उसका समाधान कैसे निकला, वो सारी चीजें इसमें हमें लिखना है लॉन्ग आंसर के रूप में। अमूमन ये प्रश्न पूछा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें इसमें थर्ड क्वेश्चन बनता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लगभग लगभग हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। प्रथम विश्व युद्ध के कारण और परिणामों की विवेचना कीजिए। कौन कौन से वे कारण थे जिनके कारण प्रथम युद्ध विश्व युद्ध हुआ, वो घटनाएँ कौन कौन सी थी, या ऑस्ट्रिया के राजकुमार की क्या कहानी है, क्यों फिर मित्र राष्ट्र और आपस में इनमें संघर्ष हुआ, तो वो पूरी की पूरी कहानी आपको इसमें फर्स्ट वर्ल्ड वार के कारण और पर, उसके परिणाम क्या निकले और उसी के परिणाम स्वरूप राष्ट्र संघ की स्थापना हुई। तो इस प्रकार कौन कौन से परिणाम हुए, कौन कौन सी संधियाँ हुई, वो सारे के सारे आपको इसमें लिखना है। यानी लगभग जो आप पहले आंसर लिख चुके हैं उनमें से बहुत से आंसर इसमें आपको रिपीट भी करने होंगे। और इसमें लास्ट क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध के कारण और परिणामों की समीक्षा कीजिए। जो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ उसका क्या कारण था, क्यों हुआ, दो महाशक्तियाँ कौन थीं, उन महाशक्तियों के बीच में पूरे विश्व में क्या पोजीशन बनी, तो कैसे आमने सामने वो हुआ और उसके जो परिणाम हुए उसकी परिणति क्या निकली, वो हमें इसमें देना है। विश्व पर उसका प्रभाव क्या पड़ा, या संयुक्त राष्ट्र संघ का यूएनओ का गठन कैसे हुआ, वो सारी की सारी कहानियाँ इसमें हमें लिखनी होगी। तो इस प्रकार से ये मैंने आपको 18 क्वेश्चन टोटल दिए हैं। मैं आपसे फिर एक बार ये कहना चाहूंगा कि आप इनको कंप्लीट पूरा पढ़ें, पूरा याद करें, समझ के पढ़ें, जिससे आप इसको एग्जाम में अच्छी तरीके से लिख पाएं। आप यदि अभी तक Itihas vimarsh से नहीं जुड़े हैं तो आप इससे जुड़ सकते हैं, आप इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन पर जाएं और ऑल के ऑप्शन पर जाएं, जिससे इस चैनल के माध्यम से समय समय पे जो मैं प्रमुख चर्चाएँ आप लोगों से करता हूं, प्रमुख विमर्श आपके साथ करता हूं, उससे आपको सबसे पहले लाभ मिले और सबसे पहले आप उसके संपर्क में आए। मैं इस चैनल के माध्यम से लोकल के लिए वोकल, जो विभिन्न हेरिटेज पॉइंट हैं उनके संदर्भ में चर्चा करता हूँ, पर्यटन के संदर्भ में चर्चा करता हूँ, जिससे उसे रोजगारोन्मुखी कैसे बनाया जा सकता है और अपने आसपास रोजगार की संभावनाएं हम किस प्रकार तलाश सकते हैं, तो उसकी चर्चा करता हूँ। राष्ट्रीय सेवा योजना एनएसएस के संदर्भ में आप किस प्रकार तरक्की कर सकते हैं, इससे जुड़ सकते हैं, उन सारे विषयों पर एनएसएस में चर्चा करता हूँ। विविध के रूप में इसमें युवाओं से संबंधित जो विभिन्न योजना है शासन की, उनके बारे में, जो प्रमुख समाचार हैं उनके बारे में समय समय पर चर्चा करता हूँ। और शैक्षिक चर्चा में इतिहास के विद्यार्थी और अन्य इसी प्रकार की राष्ट्रीय शिक्षा नीति इत्यादि की चर्चा करता हूँ, जिसमें प्रोजेक्ट या वोकेशनल कोर्स के संबंध में भी चर्चा है। आप चाहें तो शैक्षिक चर्चा में जाके उसकी मदद से आप अपने प्रोजेक्ट और वोकेशनल कोर्स की फाइल भी तैयार कर सकते हैं। यदि आप कुछ जानकारी चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट्स बॉक्स में जाकर चर्चा कर सकते हैं। आप जो बच्चे जिन्होंने ग्रुप ए लिया है, इतिहास में बीए फाइनल में ग्रुप ए लिया है, यदि उनके मुझे इस प्रकार के कमेंट्स मिलेंगे चैट बॉक्स में कि हमारे लिए भी आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकालें, तो मैं उनको भी निकालूंगा। चूंकि मेरे महाविद्यालय में हम लोग बी ग्रुप चला रहे हैं, तो इसलिए मैंने बी ग्रुप के दोनों पेपर, फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट पेपर के इसमें मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहले ही दे दिए हैं और सेकंड पेपर मेजर के ये आज इस वीडियो के माध्यम से मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं। और जो ओपन इलेक्टिव या माइनर जिन्होंने इतिहास विषय को लिया है उनके लिए इस वीडियो में मैं ऑलरेडी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे चुका हूं। ये क्वेश्चन जो है पूरे एमपी की सारी यूनिवर्सिटी, ऑल एमपी यूनिवर्सिटीज में लागू है, क्योंकि सिलेबस एक था, एक सा है, सभी जगह राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत पढ़ाई हो रही है। अब की बार हम तीसरे वर्ष में हैं, तो ये सभी जगह लागू होता है ये सिलेबस। सारे ऑटोनोमस कॉलेजेस में, सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस में, प्राइवेट कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में, पूरे एमपी में ये लागू है। तो यदि आपके कोई मित्र बाहर किसी मध्य प्रदेश में किसी अन्य यूनिवर्सिटी या कॉलेज के विद्यार्थी हैं तो आप उनके साथ इसको शेयर भी कर सकते हैं, जिससे उनको भी परीक्षा में इसका लाभ मिल सके। साथ ही साथ एक निवेदन ये भी है कि इन क्वेश्चंस के साथ, क्योंकि ये मैंने अपने जो मेरे ध्यान में है सिलेबस जो मैंने जाना है और अभी तक का जो मेरा अनुभव है उसके आधार पर मैंने ये क्वेश्चन निकाले हैं। आप इसके अतिरिक्त भी सिलेबस देखकर जो Itihas vimarsh में भी उपलब्ध है, या आप एमपी हायर एजुकेशन की वॉल से भी आप उसको ले सकते हैं पोर्टल से, तो वो सिलेबस आप जरूर पूरा पढ़ें, क्योंकि आधी अधूरी लड़ाइयां कभी पूरी नहीं होती, सफल भी नहीं होती। तो आप उसे पढ़ के ही जाएं, तो वो सिलेबस पढ़ें आप पूरा।
और इन क्वेश्चंस को आप गंभीरता से पढ़ें, अच्छी तरह पढ़ें। मैं विश्वास करता हूं कि इनमें से आपको 80 और 85 के आसपास अंक जरूर मिलेंगे। ए और ए प्लस ग्रेड आनी चाहिए, क्योंकि पिछले दो वर्ष का मेरा अनुभव बहुत अच्छा है और विद्यार्थियों ने काफ़ी कुछ उसको अप्रिशिएट भी किया है। आप चैट बॉक्स में जाके देखेंगे तो इस तरह के कमेंट्स आपको मिलेंगे कि उन्होंने पिछले दो वर्षों में जो Itihas vimarsh से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए थे उनको अध्ययन किया था, तो वो उनको अच्छी सफलता मिली है। मैं समझता हूं आपको भी इन क्वेश्चन से लाभ मिलेगा एग्जाम में और आप सफल होंगे। आप अगर किसी विभिन्न विषय पे चर्चा करना चाहते हैं इतिहास से संबंधित, तो आप वो भी चैट बॉक्स में जाकर मुझसे चर्चा कर सकते हैं। आपने ये वीडियो पूरा देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर अलग एक विषय लेकर आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।